बहुत से इलेक्ट्रिशियन भाई हमारे जो हैं वो गलती कर देते हैं फोर सीलिंग के काम लेते समय। जब आप पार्टी से फोर सीलिंग का काम लेते हो, मतलब फोर सीलिंग की लाइटिंग वायरिंग, इलेक्ट्रिशियन और इलेक्ट्रिशियन की बात कर रहा हूँ, ऐसा मत समझना पीओपी वाला, ठीक है। तो जब आप फोर सीलिंग के अंदर जो लाइटिंग वायरिंग करते हैं उसकी बात आप गलत करते हो, मतलब उसके जो उसका जो पेमेंट वाला मामला है वो किस तरह से आपको एडजस्ट करना चाहिए। देखो सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बताने की कोशिश कर रहा हूँ। जैसे कि आप पार्टी से बात कर रहे हो कि हाँ हम कर देंगे आपका ये इसके अंदर डिज़ाइन लगा देंगे, मतलब फोर सीलिंग की वायरिंग वगैरह कर देंगे, कोई टेंशन नहीं है। तो आपको सबसे पहले आपको क्या करना है, उसका डिज़ाइन देखना है। आपको क्या देखना है, उस पार्टी को कहना है मुझे डिज़ाइन दिखाएं। फिर आप डिज़ाइन देखेंगे, डिज़ाइन देखने के बाद आपको किसी किसी सीलिंग के अंदर क्या चीज़ नज़र आएगी, प्रोफाइल लाइट। अब प्रोफाइल लाइट सबसे बड़ा चैलेंज होता है फोर सीलिंग के अंदर। प्रोफाइल लाइट इसको कहते हैं भाई, ये जो आपको नज़र आ रही है प्रोफाइल लाइट। तो प्रोफाइल लाइट इसका चार्ज आपको बिल्कुल अलग से लेना है। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल बताता हूँ, ये एक रूम है, अब इसके अंदर सीलिंग हो रही है, तो सीलिंग का डिज़ाइन आप पहले ग्राहक से मंगाए, पार्टी से मंगाए कि भाई मुझे डिज़ाइन दिखाएं। आप सीलिंग का डिज़ाइन देखेंगे, डिज़ाइन के अंदर आपको नज़र आएगा कि भाई प्रोफाइल लाइट कुछ कुछ जगह पे है, अच्छी खासी प्रोफाइल लाइट है उसके अंदर। तो आप डायरेक्टली आपको बात नहीं करना है कि पाँच हज़ार रुपये में मैं कर दूंगा, ऐसा नहीं करना है आपको। इसमें आप घाटे में जाओगे, पेमेंट आपको घाटे में मिलेगा, आप कमाई नहीं कर पाओगे। कमाई कैसे होगी मैं बताता हूँ। सीलिंग है, सीलिंग का आपने डिज़ाइन देख लिया, डिज़ाइन देखने के बाद आपको क्या करना है, उस डिज़ाइन के अंदर जो भी प्रोफाइल लगाई हुई है, मतलब ये वाली प्रोफाइल लाइट उस डिज़ाइन के अंदर इंक्लूड है, तो आपको पार्टी को कहना है कि डिज़ाइन का पूरा काम कर देंगे, प्रोफाइल लाइट का चार्ज अलग होगा, प्रोफाइल लाइट का चार्ज अलग से लिया जाएगा। अगर आपकी इच्छा हो तो आप डायरेक्टली, आप अंदाज़ा, अगर आपको दिमाग है आपके अंदर, इलेक्ट्रिशियन हो आप, अगर आपको अंदाज़ा है कि भाई इतने फिट की यहाँ पर प्रोफाइल लाइट लग रही है, भाई अप्रोक्स सौ फिट इसके अंदर प्रोफाइल लग जाएगी, तब आप मोबाइल से कैलकुलेशन करके वगैरह करके आप बता सकते हो डायरेक्टली कि भाई इतने रुपए में मैं पूरा प्रोफाइल लाइट के साथ में कर दूंगा। लेकिन एज ए बिगनर जो नए इलेक्ट्रिशियन हैं उनके लिए ये वीडियो है कि उनको मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि आप प्रोफाइल लाइट का चार्ज अलग करें। अब प्रोफाइल लाइट का चार्ज आप कुछ इस तरीके से ले सकते हैं, प्रति चैनल जो सात से दस फीट के अप्रोक्स एक चैनल आता है उसके हिसाब से आप पेमेंट कर सकते हो, भाई एक चैनल लगाने का इतना रुपये लूँगा, या फिर पर मीटर, मीटर यानी कि तीन फीट तीन इंच के अप्रोक्स एक मीटर का में, जैसे कि वो लाइट आती है ना एक पर मीटर के, पर मीटर साठ रुपये है, पर मीटर अस्सी रुपये की है, तो उस हिसाब से अगर आप करना चाहते हो प्रति मीटर के अनुसार, तो आप प्रति मीटर के अनुसार भी कर सकते हो, तो उसका चार्ज भी ले सकते हो, भाई एक मीटर अगर मैंने लगाया तो मैं इतना रुपये लूँगा। और अगर आप पर फीट के हिसाब से लोगे तब भी आप ले सकते हो, भाई एक फीट लग गई, चैनल एक फीट लग गया तो मैं इतना लूँगा। मेरे ख्याल से सबसे बेहतरीन ऑप्शन है एक मीटर वाला, बहुत बढ़िया होता है। एक मीटर बोलते हैं ना, मान लो अभी आपने बोला पार्टी के घर में दस मीटर लगेगा, ठीक है, दस मीटर, एक मीटर का मैं सौ रुपये लूँगा, दस मीटर में लगा दूंगा, ठीक है। लेकिन पार्टी को इस तरह से अगर बोलेंगे ना हम तीस मीटर, तीस फीट, तो वो बहुत ज़्यादा लगता है, तीस फीट बहुत ज़्यादा लगता है। तो मीटर के अनुसार अगर आप लेंगे, मीटर के अनुसार यानी कि मान लीजिए यहाँ से लेकर यहाँ तक मैंने प्रोफाइल लगाई तो मैं इसका चार्ज सौ रुपये लूँगा, एक मीटर का सौ रुपये। अब आपके मार्केट के अनुसार आप कितने लेते हैं एक मीटर के, पर मीटर के सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ, जो भी आपके अनुसार ले सकते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर अब मैं आपको बताता हूँ कि इसका नॉलेज क्या रखना चाहिए आपके दिमाग के अंदर। इसके अंदर आपको नॉलेज होना चाहिए कसरे करने का, कसरा जिसे मार्किंग बोलते हैं, मार्किंग परफेक्टली आपको आनी चाहिए। दूसरी चीज़, डिज़ाइन के अनुसार आपको जरी निकालनी है सीलिंग के अंदर, ये भी आपको अच्छे तरीके से आनी चाहिए। तीसरी चीज़, आप उसके अंदर चैनल फिट करेंगे तो परफेक्टली फिटिंग आपको आनी चाहिए। चौथी चीज़, आप उसके अंदर जो लाइटिंग लगाएंगे वह परफेक्ट आपको आनी चाहिए। पांचवी चीज़, उसके अंदर आपको ये पन्नी कैसे बिठाई जाती है ये तो ऑब्वियसली सबको आता है, बट एक चीज़ और है जो आपको जानना बहुत ज़रूरी है, वो है डीसी का फंडामेंटल, डीसी करंट कैसे फ्लो करता है, इसके बारे में आपको नॉलेज होना चाहिए। जैसे कि यहाँ पे लाइट का ग्लो कितना तेज़ हो रहा है, देखो कितना तेज़ है, आगे जाके लाइट डिम हो जाती है। तो इसका नॉलेज आपको रखना होगा कि आगे भी सेम रोशनी हो, यहाँ पे भी सेम रोशनी हो। तो इसका फंडा सीखने के लिए Electric science ट्रिक यूट्यूब पे जाइए, वहाँ पे आपको मिल जाएगी हमारी एक वीडियो जो प्रोफाइल लाइट यहाँ से भी सेम चमक रही है, वहाँ से भी सेम चमक रही है, ठीक है। और यहाँ से भी ब्राइटनेस तेज़ है तो वहाँ डिम है, तो उसको मैंने ठीक करके सिखाया था उसी एडेप्टर में, सिंगल पीस ऑफ एडेप्टर में यहाँ भी तेज़ रोशनी हो रही है, वहाँ भी, भी तेज़ रोशनी हो रही है। तो इस तरीके से आपको सीखना पड़ेगा। डीसी फंडामेंटल आप नहीं सीखोगे तो प्रोफाइल लाइट आप नहीं लगा पाओगे, आप इतनी नॉलेज आपको नहीं रह पाएगी। तो मेहनत भी बहुत ज़्यादा है, तो उस हिसाब से आप पर मीटर का सौ, डेढ़ सौ, दो सौ मार्केट के अनुसार आपके मार्केट में कितनी रेट चल रही है, इतना आपके मार्केट से ज़्यादा अगर आप ले लोगे तो वो दिक्कत हो जाएगी, फिर आपसे कौन करवाएगा। तो उस हिसाब से आपको काम लेना है, ठीक है। तो ये चीज़ थी। पार्टी से जब भी आप बात करें तो प्रोफाइल लाइट की, अगर आप नए इलेक्ट्रिशियन हैं तो उसका अलग से चार्ज लें, पर मीटर इतना लूँगा। अगर आप बिगिनर नहीं हैं, आप परमानेंटली आप काम करते हैं, बहुत टाइम हो गया आपको, आप सब कुछ जान चुके हैं, तो आप देख के ही बता देंगे कि भाई इतने मीटर इसके अंदर हो सकती है, मैं इतना रुपये ले लूँगा। तो आप मुकड़ा भी कर सकते हैं। मुकड़ा हमारी भाषा में बोलते हैं, मुकड़ा का मतलब होता है मतलब एडवांस में पूरा ही पैसा बता दो इतना रुपये, ठीक है। तो ये बात बतानी थी नए इलेक्ट्रिशियन को। आज के ज़माने में प्रोफाइल लाइट्स वगैरह बहुत ज़्यादा ट्रेंड है, तो इसका काम सीखिए। सीखना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा ब्राइटनेस वाला, कि यहाँ पे ब्राइटनेस तेज़ वहाँ पे डिम है तो उसको ठीक कैसे करें, जाइए डिस्क्रिप्शन में। चलिए दोस्तों, बाय बाय।